So hello people, this is channel CA TV और इस वीडियो में हम जो है डिवाइस करने वाले हैं small share holder director and साथ ही साथ जो अपना बोर्ड मीटिंग वाले डायरेक्टर है 161, 1234 इन द सेंस की additional alternate nominee casual director. तो इस तरीके से ये एडिशनल डायरेक्टर है। देन, uh, ठीक है, 161 के बाद 161 2 नहीं है, इसमें कैजुअल वैकेंसी है, अल्टरनेट भी होगा, ठीक है, 161 2 एडिशनल, फिर 2 अल्टरनेट, थर्ड से थर्ड पे है अपना nominee director and then fourth पे कैजुअल डायरेक्टर। ये 8 पेज के नोट्स है। और साथ ही साथ जो है हमने जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर पढ़ा था, तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर में एक और सेक्शन है, सेक्शन 150 जो है सिलेक्शन ऑफ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, वो जिसमें अमेंडमेंट आए हैं, तो वो भी अमेंडमेंट हम जो है देख लेंगे। और इस तरीके से जो है इसी क्वेश्चन करने के साथ साथ हम जो इस पर्टिकुलर वीडियो को ओवर करेंगे। चलो, मतलब इन, इन द सेंस कि इस पर्टिकुलर पार्ट को ओवर करेंगे। तो selection of independent director amendment हुआ है इसका इसमें। और सिलेक्शन ऑफ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कैसे सिलेक्ट करते हो आप, 150 में दे के रखा है मैनर ऑफ सिलेक्शन। कंपनी जो है सिलेक्ट करती है, ठीक है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। जब कंपनी सिलेक्ट करती है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर तो एक मैनर है, ठीक है, वो मैनर ऑफ सिलेक्शन जो है आपको सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। अब कंपनी जब सिलेक्ट करती है तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का डेटा बैंक है जो Indian Institute of Corporate Affairs Manesar authorise है क्रिएट करने के लिए, तो वो डेटा बैंक, ठीक है, वो क्रिएट करती है एंड then उस डेटा बैंक में सारे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स के नाम होते हैं। कंपनी क्या करती है, कंपनी सिलेक्ट करती है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर डेटा बैंक से, पर फिर भी कंपनी को ड्यू डिलीजेंस अप्लाई करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं कि वहाँ से सिलेक्ट कर लिया तो कुछ भी चेक करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट अपॉइंट करो। ड्यू डिलीजेंस अपॉइंट करना पड़ेगा, लगा करना पड़ेगा। अपॉइंट करने के लिए जो ओ आर लगता है वो तो लगेगा ही, पर वही इंडिपेंडेंट डायरेक्टर सेकंड टर्म के लिए होता है तो स्पेशल रिजोल्यूशन लगता है। साथ ही साथ मीटिंग की नोटिस में जाता है ना वो एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट जो शो करता है justification of appointment of independent director, वो भी जाएगा। अब इंडिपेंडेंट डायरेक्टर में जब नाम जाएगा क्या क्या चीज़ें जाएगी, name, address, qualification, data bank वो होगा जो पुट, ये जो डेटा बैंक है ये पुट होगा Indian Institute of Corporate Affairs की वेबसाइट पे, वो डेटा बैंक पुट होगा। इन द सेंस कि आप वहाँ की वेबसाइट पे क्लिक करोगे आपको पूरा डेटा बैंक मिलेगा, ठीक है। जो person willing to act as independent director, जिनकी इच्छा है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बन-, बनने की, वो अपना नाम इस डेटा बैंक में पुट करवा सकते हैं, ठीक है। अब डेटा बैंक से कौन कौन डायरेक्टर उठाएँगे ये तो हमने बात कर ली, कंपनी डायरेक्टर उठाएगी, पर कौन डायरेक्टर रखेगा वो इधर बोला गया है। बोला गया है कि जो पर्सन अपॉइंट हुए हैं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, ये पर्सन जो इंटेंडेड टू गेट अपॉइंटेड, जिनकी इच्छा है टू गेट अपॉइंट, भले ही उनके पास दिन हो या नहीं हो, मतलब इन द सेंस कि दिन आने वाला हो, इस तरीके से बोलना चाह रहे हैं, तो वो अप्लाई करेंगे ऑनलाइन और साथ ही साथ फीस सबमिट करेंगे कि भाई हमारा नाम इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के लिए रखो। एक साल के लिए अपन आप अपना नाम रख सकते हो, पाँच साल के लिए भी रख सकते हो, लाइफ टाइम के लिए भी रख सकते हो। आप फीस उसके हिसाब से प्रोवाइड करोगे। एनुअल मतलब कि एनुअल फीस दे सकते हो या तो अपने तो पर्सन जो अपॉइंट हो चुका है, पर्सन जो इंटेंडेड टू गेट अपॉइंट है, जिनके पास दिन हो या नहीं हो जो भी है, वो अपने हिसाब से फीस पे करेंगे। तो जो पर्सन अपॉइंट हो चुका है उसको सात महीने में अपॉइंट होना, उसको सात महीने में अप्लाई करना है। साथ ही साथ जिसकी इच्छा है अपॉइंट होने की वो भी डाटा बैंक में अपना नाम रखवा सकता है। डाटा बैंक से नाम उठाना ज़रूरी नहीं है, ठीक है, वो तो आपकी इच्छा है तो आपको रखवा दो, ठीक है। डेटा बैंक है आपका, डेटा बैंक है, आपकी इच्छा हो तो वहाँ से पुट कर लो, या तो आप, आप कैसे भी आप हिसाब से भी चूज़ कर सकते हो, ठीक है। रही बात आती है डिक्लेरेशन की, तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को ऐसा डिक्लेरेशन देना पड़ता है कि चलो अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट हुआ है सिक्स वन, सिक्स वन का उसने कंप्लायंस किया है कि चलो, कि चलो उसको अपॉइंट किया था, ठीक है, तो उसने सात महीने में अपना नाम जो है वहाँ पे पुट करवा दिया है, तो डिक्लेरेशन ऐसा बोर्ड को देगा। या सिक्स टू के अंदर कंप्लायंस, सिक्स टू का कंप्लायंस क्या होता है कि जो भी है पेमेंट जो करना पड़ता है फीस का, ठीक है, एक्सपायरी के तीस दिन के अंदर उसने उसका रिन्यूअल करा लिया, क्योंकि इन द इन केस कभी रिन्यूअल कराना हो तो उसने टाइम टू टाइम वो रिन्यूअल भी कराता है, ठीक है, टाइमली। और साथ ही साथ वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का कंप्लायंस करता है तो वो तो हमको लिखना ही पड़ेगा। तो सिक्स वन का कंप्लायंस, सिक्स टू का कंप्लायंस और वन फोर्टी नाइन सेवन में वन फोर्टी नाइन सिक्स का कंप्लायंस, ऐसा डिक्लेरेशन देना पड़ता है। इनके भी टेस्ट होते हैं जिसमें उनको सिक्सटी परसेंट लाने पड़ते हैं, अटेम्प्ट अनलिमिटेड है, ठीक है, और नाम पुट करने के एक साल के अंदर टेस्ट होता है, ठीक है, तो कोई एग्जेम्पशन नहीं है, ठीक है, बट टेस्ट देना पड़ता है, पर इन लोगों को टेस्ट नहीं देना पड़ता, मतलब कि कुछ एग्जेम्पशन है कि पर्सन जो, ठीक है, पर्सन सर्व्ड एज, ठीक है, तो पर्सन जिसने सर्व किया है डायरेक्टर या के एम पी, वो डायरेक्टर या के एम पी दस साल से, ठीक है, किधर, लिस्टेड कंपनी में या पब्लिक कंपनी जिसका पेड अप कैपिटल दस करोड़ या उससे ज़्यादा है, ठीक है, तो जब वो नाम पुट करा था तभी जो है दस साल या उससे ज़्यादा का एक्सपीरियंस है, ठीक है, दस साल या दस साल या उससे ज़्यादा का एक्सपीरियंस है लिस्टेड कंपनी में एज अ डायरेक्टर या के एम पी, या तो पब्लिक कंपनी में जिसका पेड अप कैपिटल दस करोड़ या उससे ज़्यादा है, तो ऐसे केस में जो है, ऐसे केस में, ठीक है, वो उन्हें टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से जो है हमने अराउंड फाइव मिनट्स में ओवर किया है। सी हम समझ चुके हैं कि डेटा बैंक बनता है, फीस पे करनी पड़ती है, ओ आर ओ नोटिस तो वैसे के वैसे ही करने ही पड़ेंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है कि अपॉइंट होने के सात महीने में या जिसकी इच्छा है, ठीक है, दिन हो नहीं हो जो भी है, अप्लाई करना पड़ता है ऑनलाइन, ठीक है। फीस का रिन्यूअल है तीस दिन में रिन्यू करा लो। जो है कंप्लायंस के सर्टिफिकेट, कंप्लायंस के डिक्लेरेशन तो देने ही पड़ते हैं, six one six two one forty nine subsection seven का कंप्लायंस, साथ ही साथ टेस्ट भी देना पड़ता है। और जिससे जिस जो दस साल से सर्व कर रहा है एज ए डायरेक्टर या के एम पी, ठीक है, किसमें पब्लिक कंपनी में जिसका पेड अप कैपिटल दस करोड़ या उससे ज़्यादा है या लिस्टेड कंपनी में, तो ऐसे केस में आपको टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब आती है बात स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर की। तो 151 जो होता है वो हमारा स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर है, कुछ सेलिएंट है, ठीक है। सबसे पहले अब हम समझते हैं कि क्या बोला है इसमें। ओके, तो उसको स्टार्ट जो है वो यहाँ से करना है, ठीक है, जो शेडेड पार्ट है यहाँ से स्टार्ट करना है। तो क्या बोला है, कम पर्सन या तो खुद से, ठीक है, या तो small share holder special notice से, तो पर्सन या तो खुद से या तो small share holder special notice से जो है लिस्टेड कंपनी को अप्लाई करते हैं। स्पेशल नोटिस जब वो देते हैं, ठीक है, स्पेशल नोटिस देते हैं तो साथ ही साथ वो स्टेटमेंट भी एक अटैच करते हैं। तो पर्सन या small share holder special notice से उसके साथ स्टेटमेंट अटैच है। स्मॉल शेयर होल्डर मतलब कौन, थाउजेंड स्मॉल शेयर होल्डर, ठीक है, और one tenth of total small share holder. तो thousand small share holder, one tenth of total small share holder, ठीक है, विच एवर इज लेस। तो thousand small share holder, one tenth of total small share holder. तो जो भी स्मॉल शेयर होल्डर है उसका अगर एट वन टेंथ भी, ठीक है, भले ही वो थाउजेंड से कम है पर वो वन टेंथ का अगर पूरा कर रहे हैं तो ऐसे केस में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीट कर रहे हैं। ये स्मॉल शेयर होल्डर बोला है, मेंबर की बात नहीं करी है, ठीक है। स्मॉल शेयर होल्डर वो होते हैं जिनकी nominal value less than equal to twenty thousand होती है। ऐसे लोग जो है स्पेशल नोटिस देते हैं लिस्टेड कंपनी को। अब लिस्टेड कंपनी में, लिस्टेड कंपनी के ऊपर है सबसे पहले कि उन्हें अपॉइंट करना है तो करे, नहीं करना तो नहीं करे, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है। जो भी है लिस्टेड कंपनी अपॉइंट करती है। स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर जो भी अपॉइंटमेंट होता है वो तीन साल के लिए होता है, और डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट भी मीटिंग में होता है, पर ये मीटिंग को तुम जनरल मीटिंग मत मान लेना, ठीक है, ये जनरल मीटिंग वाले डायरेक्टर नहीं है, ठीक है। अब कुछ कुछ चीज़ें अब हमको याद रखनी पड़ेगी कि जो ये नोटिस है इसके बारे में कुछ बोल के रखा है कि ये 14 days, at least 14 days before meeting जाएगा, तो 14 दिन पहले जो है ये नोटिस जाएगा। ये sign by all who are proposing for appointment, तो उन सब के द्वारा साइन होगा जो प्रपोज कर रहे हैं अपॉइंटमेंट के लिए, ठीक है। कंटेंट में क्या जाएगा कि देखो हमारा ये नाम है, हमारा ये एड्रेस है, ठीक है, हम इतने शेयर होल्ड करते हैं, अगर होल्ड करते हो तो, ठीक है। साथ ही साथ स्मॉल शेयर होल्डर कितने होल्ड करता है शेयर, और स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर कितने शेयर होल्ड करता है, जो भी है ये तीनों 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 इसके बारे में भी जाएगा, ठीक है। वो खुद कितने शेयर होल्ड होल्ड करते हैं, साथ ही साथ जो डायरेक्टर है उसका नाम, एड्रेस और वो कितने शेयर होल्ड करता है, ठीक है। मतलब कि कल को small share holder director share ही होल्ड नहीं कर सकता, कर रहा तो भी वो डायरेक्टर तो बन सकता है, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ शेयर में बोला है इफ, तो कल को जैसे कि नंबर ऑफ शेयर नहीं है, आप होल्ड नहीं कर रहे हो शेयर, तो ऐसे कैसे भी आप डायरेक्टर तो बन सकते हो। जरूरी नहीं है कि स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर को स्मॉल इस मतलब कि शेयर होल्ड करना जरूरी है, ठीक है। तो ये नई चीज़ हमने समझी।
साथ ही साथ इस जो है अपन या तो पर्सन खुद या तो small share holder special notice से जो है लिस्टेड कंपनी को अप्लाई करता है। लिस्टेड कंपनी के ऊपर है कि उसे अपॉइंट करना है कि नहीं करना है। अपॉइंटमेंट जो भी होगा तीन साल के लिए होगा, पर वो जनरल मीटिंग में नहीं, नॉर्मल मीटिंग में हो जाएगा। अब स्मॉल शेयर होल्डर होल्डर की मीटिंग में ही होगा। अब डी I R to जैसा सेम है कि स्मॉल शेयर होल्डर को ऑन या before appointment D I R two से अपना कंसेंट देना पड़ेगा कि मैं ऐसे डायरेक्टरशिप होल्ड करने के लिए एक्सेप्टेंस दे रहा हूँ, मैं अपना कंसेंट दे रहा हूँ। Listed company D I R twelve submit करेगी रजिस्ट्रार को तीस दिन के अंदर, ठीक है। तो डी I R to मिलेगा और डी I R twelve मिलेगा, ठीक है। अब समझो स्पेशल नोटिस के साथ स्टेटमेंट दिया जाएगा। स्टेटमेंट में क्या है कि स्टेटमेंट भी जो है sign by all propose director, तो जो भी साइन बाय ऑल प्रपोज्ड जो डायरेक्टर, ठीक है, साइन बाय प्रपोज्ड डायरेक्टर, ठीक है। तो अब जो स्टेटमेंट है, तो स्टेटमेंट में जो प्रपोज्ड डायरेक्टर है ना उसके द्वारा साइन होगा। अब इसके ऊपर जो नोटिस था उधर हमने बोला था कि जो भी प्रपोज कर रहा है ना, जो जितने भी डायरेक्टर जो अप्लाई कर रहे हैं, तो डायरेक्टर हु आर अप्लाइंग, ठीक है, person who are proposing the appointment, तो जो आवेदन दे रहे हैं सारे के सारे वो नोटिस पे साइन करते हैं। इधर स्टेटमेंट में तो जिसका आवेदन दे रहे हैं, जिस पर्सन का आवेदन दे रहे हैं वो साइन करता है, बताता है कि उसके पास डिन है, ठीक है, कंसिस्ट डिक्लेरेशन एंड कंसेंट कि और उसने कंसेंट दे दिया है, ठीक है, उसने डिक्लेरेशन भी दे दिया है that he is not disqualified, ठीक है। तो अपन ऐसा बोल देते हैं कि ये जो है डी एस सी देता है, डी से that he is not disqualified, तो declaration that he is not disqualified, S से साइन, ठीक है, सी से कंसेंट कि वो डिन होल्ड कर रहा है, ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट भी साथ में आता है। एंड then जो है ये स्टेटमेंट के साथ लिस्टेड कंपनी को अप्लाई किया जाता है, लिस्टेड कंपनी अपॉइंट करती है, कोई ज़रूरी नहीं अपॉइंट करना, ये जो अपन ने बात करी थी। और मीटिंग में इसका अपॉइंटमेंट होता है, जनरल मीटिंग नहीं होती। साथ ही साथ स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर जो है वो डी I R to देगा और listed company D I R twelve forward करेगी तीस दिन के अंदर। अब कुछ बात कर रहे हैं कि स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर के आगे हैश दिया हुआ है, ठीक है, तीन साल के लिए तो अपॉइंट होते हैं। समझो हैश का मतलब क्या है, हैश में ए वाला पॉइंट है कि 164 का डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो इस पर भी एप्लीकेबल होता है, ठीक है। Small share holder director rotational director नहीं है, मतलब ये डायरेक्टर जो है जनरल मीटिंग में रोटेट नहीं होता है क्योंकि इनका टेन्योर फिक्स दिया हुआ है, ठीक है, इनका रीअपॉइंटमेंट भी नहीं होता। सी ये रोटेशनल डायरेक्टर नहीं है, ये रिटायरिंग डायरेक्टर भी नहीं होंगे क्योंकि रोटेशनल डायरेक्टर में से ही वन थर्ड निकलते हैं रिटायरिंग डायरेक्टर। साथ ही साथ इनका रीअपॉइंटमेंट भी नहीं होता है, मतलब एक बार अपॉइंट हो गए तो उसके बाद रीअपॉइंटमेंट नहीं होगा। ये टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर में ऐड होंगे, तो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर से अपन रोटेशनल डायरेक्टर निकालते हैं और फिर रिटायरिंग डायरेक्टर निकालते हैं। टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर में ऐड होंगे, पर ये रोटेशनल डायरेक्टर नहीं है, मतलब एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि नॉन रोटेशनल डायरेक्टर है। ये हो गया।
बी समझो तो बी में हमने बोला था कि फोर्टीन डेज़ का मीटिंग का नोटिस जाता है, तो जिस दिन हमने नोटिस भेजा, ठीक है, वो डेट को ले लेंगे और जो मीटिंग की डेट है, मीटिंग की डेट को नहीं लेंगे फोर्टीन डेज़ में। स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर को आप इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बना सकते हो, प्रोवाइडेड अगर उसने वो वन फोर्टी नाइन सिक्स का फुलफिलमेंट कर दिया हो, ठीक है, और उसका डिक्लेरेशन कि मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का फुलफिलमेंट करा है, इसका वन फोर्टी नाइन सेवन में डिक्लेरेशन दे दिया है, ठीक है। डी में हम समझे कि जब हम वोट करते हैं, ठीक है, वोट करने के टाइम तो सिर्फ स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर ही रहते हैं, प्रेजेंट रहता है, पर जब स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर को रिमूव करना हो तो रिमूवल में तो वही ऑर्डिनरी रिजोल्यूशन पास करना पड़ता है, ठीक है। और every equity share holder also having right to vote, तो वोटिंग के time small share holder director रहेंगे सिर्फ। हमने भी देखा कि वोटिंग के टाइम तो सिर्फ स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर रहता है जो अपना स्पेशल नोटिस देता है स्टेटमेंट के साथ जो भी है, पर जो मतलब कि रिमूवल के टाइम है, रिमूवल के टाइम तो ऑर्डिनरी रिजोल्यूशन है, इक्विटी शेयर होल्डर भी रिमूवल के टाइम मौजूद रहते हैं, तो रिमूवल के टाइम कलेक्टिवली ही इसको रिमूव किया जाता है। 164, 167 इस पर भी अट्रैक्ट होता है। रही बात आती है वैकेंसी की, तो सिंस 164 और 167 स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर पे भी एप्लीकेबल होता है, ठीक है। तो अगर वो अट्रैक्ट हुआ तो वैकेंसी क्रिएट हो गई, या इन केस अगर स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर को इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाया है तो 149(6 को जैसे ही इसने वायलेट करा वैकेंसी अट्रैक्ट हो गई, ठीक है, वैकेंसी क्रिएट हो गई। ये सब हमने पोर्शन पढ़ा, हमने ये पोर्शन पढ़ लिया, ये सारा पोर्शन हमने पढ़ लिया, ठीक है। साथ ही साथ अब हम कुछ सेलिएंट्स पढ़ेंगे। क्या बोला है कि small share holder director maximum दो कंपनी में बन सकता है, ठीक है, जिसमें सेकंड कंपनी, जिसमें जो सेकंड कंपनी है, ठीक है, एक कंपनी में बनाया है तो दूसरी कंपनी कॉम्पिटिंग बिजनेस में नहीं होना चाहिए या ऐसे बिजनेस में नहीं होना चाहिए जहाँ पे उसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, तो कॉम्पिटिंग बिजनेस में नहीं होना चाहिए और ऐसे बिजनेस में नहीं होना चाहिए जहाँ पे उसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है। मतलब कि अगर आप पार्ले वाली कंपनी में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हो, कैसे स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर हो, तो आप सनफीस्ट की कंपनी में नहीं बन सकते। एक और सेलिएंट ये है कि once small share holder director cease, जब आपका डायरेक्टरशिप सीज हो जाता है तो वंस स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टरशिप, तो once small share holder director cease to office, ठीक है, can not associate in any capacity, किसी भी कैपेसिटी में आप जो है एसोसिएट नहीं हो सकते, ठीक है, तीन साल के लिए आप किसी भी कैपेसिटी में एसोसिएट नहीं हो सकते, और स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर तो आप लाइफ टाइम नहीं बन सकते, ठीक है, तो आप एसोसिएट नहीं हो सकते किसी भी कैपेसिटी में, और इनफैक्ट आप स्मॉल शेयर होल्डर तो आप लाइफ टाइम नहीं बन सकते।
आती है बात एडिशनल डायरेक्टर की, तो एडिशनल डायरेक्टर बोल कर रखा है वन सिक्सटी वन वन में, जहाँ पे बोर्ड जो है बोर्ड मीटिंग या आरबीसी में सी 161 1 2 3 4 additional alternate nominee casual में जो डायरेक्टर अपॉइंट करते हैं वो बोर्ड अपॉइंट करता है, ठीक है। बोर्ड जो अपॉइंट करते हैं मेंबर नहीं करते हैं, बोर्ड मीटिंग या आरबीसी से अपॉइंटमेंट होता है, जनरल मीटिंग में नहीं होता है। एडिशनल डायरेक्टर को अपॉइंट करते हैं, ठीक है। जो डायरेक्टर जिनका जनरल मीटिंग में ही अपॉइंटमेंट फेल हो गया, तो director who fail to appoint in general meeting, ठीक है, वो एडिशनल डायरेक्टर नहीं बन सकते। मतलब कि जिनको मेंबर ने ही रिजेक्ट कर दिया है उनको फिर बोर्ड क्यों अपॉइंट करेगा एडिशनल डायरेक्टर, ठीक है। उनका अपॉइंटमेंट वैलिड तब माना जाएगा जब 164 में वो डिस्क्वालीफाइड नहीं है, उन्होंने बाकायदा उनके पास डिन है, साथ ही साथ उन्होंने डी आई टू भी सबमिट करा है और कंपनी ने डी आई ट्वेल्व को सबमिट कर दिया, मतलब थ्री डी डिस्क्वालीफाइड नहीं है, डिन है और डिन है, साथ ही साथ उन्होंने डी आई टू सबमिट करा है और कंपनी ने डी आई ट्वेल्व सबमिट कर दिया, मतलब फोर डी की बात कर रहे हैं। ये डायरेक्टर अपॉइंट करने की पावर, ठीक है, ये मैं ये डायरेक्टर अपॉइंट करने की पावर वाया आर्टिकल है, तो आर्टिकल से आपको पावर मिलनी चाहिए, मतलब कि आर्टिकल ओवरराइड करता है, आर्टिकल से आपको पावर मिलनी चाहिए, तभी जाके आप एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट करते हो। रही बात देखें टेन्योर की, तो एडिशनल डायरेक्टर का tenure up to next AGM होता है, ठीक है। अब एजीएम हुई तो बहुत ही अच्छी बात है, इन केस नहीं हुई, ठीक है, तो last date on which AGM ought to have been held, ठीक है, तो उस दिन तक, ठीक है, उसका वो डायरेक्टर रहेगा। एजीएम हुई और वैकेंसी क्रिएट हो गई या एडिशनल डायरेक्टर जो है अब नहीं रहा, तो उस वैकेंसी को फिल कर सकते हैं। किस तरीके से फिल कर सकते हैं कि आपने fill such such vacancy by appointing additional director as regular director. आप फिर आप फिर उस डायरेक्टर को as a regular director appoint कर रहे हो एज पर सेक्शन 160। सी हमने क्या बोला कि जो टेन्योर होता है अप टू नेक्स्ट एजीएम रहता है, ठीक है। एजीएम नहीं हुई तो last date on which AGM ought to have been held. अब समझो कि एजीएम हुई, किसी कारणवश एजीएम हो गई एडजर्न, और एडजर्न जो हुई है वो लास्ट डेट के बाद हुई है। तो सी इधर समझो, एजीएम हुई है पर किसी कारणवश एडजर्न हो गई है, मतलब कि इस तरीके से हम ये समझेंगे कि उसके रिस्पेक्ट में एजीएम हुई ही नहीं है, ठीक है, उस पर्टिकुलर रिस्पेक्ट में एजीएम हुई ही नहीं और एजीएम एडजर्न हो गई। और अगर एडजर्न हुई है और एडजीएम एडजर्न जो है लास्ट डेट के बाद हुई है, तो ऐसे केस में लास्ट डेट को देखा जाएगा, ठीक है, जो है 30 सितंबर हमारा। रजिस्ट्रार इस डेट को एक्सटेंड भी कर सकता है, तो वो डेट ले लेंगे। सी इसका टेन्योर ख़त्म हो रहा है, दैट डजेंट मीन कि वो रिटायर हुआ है, ठीक है, इसको रिटायरमेंट नहीं बोलेंगे, इधर से ऐसा माना जाएगा कि टेन्योर ख़त्म हुआ है। अब इस वैकेंसी को फिल कर सकते हैं एज एन एडिशनल डायरेक्टर अगर हमने अपॉइंट कर लिया तो।
अब एडिशनल डायरेक्टर जब हम अपॉइंट करते हैं एज ए रेगुलर डायरेक्टर, क्योंकि अगर वैकेंसी फिल करनी है तो जो 160 के जो नॉलेज है आपके पास वो 160 का नॉलेज होना चाहिए। साथ ही साथ एक सेक्रेटरी, एक क्वेश्चन आया था जिसमें ये चीज़ इनकॉर्पोरेटेड थी कि एज ए सेक्रेटरी आप क्या क्या चेक करोगे, तो हमने तो देखा ही है ना कि आप एज ए एडजंक्ट डायरेक्टर जब आप एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट होते हो तो आपको फोर डी का कंप्लायंस तो करना ही करना है, तो एडिशनल डायरेक्टर को देखना पड़ेगा कि अपॉइंटमेंट वैलिड हो, ठीक है। साथ ही साथ उसको एक चीज़ का और कंप्लायंस करना है, देखना है कि जो पर्टिकुलर्स है entered into registered with share holding detail, तो जो एडिशनल डायरेक्टर के पर्टिकुलर्स है वो रजिस्टर में एंटर हो, साथ ही साथ उसकी शेयर होल्डिंग डिटेल्स भी एंटर हो कि जो एडिशनल डायरेक्टर है इसके पर्टिकुलर्स क्या है, साथ ही साथ ये क्या क्या शेयर होल्डिंग शेयर्स होल्ड करता है, ठीक है। पांचवा पॉइंट ये है कि एडिशनल डायरेक्टर को अगर जैसे एमडी अपॉइंट करके रख दिया पाँच साल के लिए, पर एडिशनल डायरेक्टर का टेन्योर तो है नेक्स्ट एजीएम में ओपन हो जा, ओवर हो जाता है, तो ऐसे केस में री अपॉइंट करो एडिशनल डायरेक्टर को as a regular director after tenure. तो इस तरीके से जो है हमारा एडिशनल डायरेक्टर वाला कंसेप्ट हो जाता है ओवर। आती है बात कैजुअल वैकेंसी की, तो कैजुअल वैकेंसी में क्या बोला है, अब हम पढ़ रहे हैं कैजुअल वैकेंसी। क्या बोला गया है इसमें कि इधर जो बोर्ड अपॉइंट करता है तो इधर जो अपॉइंटमेंट होता है बोर्ड मीटिंग में ही होता है, आरबीसी में अपॉइंट नहीं होता है। और साथ ही साथ no express power need by the article, तो आर्टिकल से भी कोई एक्सप्रेस पावर की नीड नहीं है। तो सी बोर्ड मीटिंग में अपॉइंटमेंट होता है, कोई आरबीसी के थ्रू अपॉइंटमेंट नहीं होता है। डायरेक्टर जो है कैजुअल वैकेंसी डायरेक्टर, अब इसका टेन्योर जो होता है वो नेक्स्ट एजीएम वाला सीन नहीं है। इधर जो टेन्योर होता है वो टेन्योर जो होता है अनएक्सपायर्ड टर्म ऑफ डायरेक्टर, कि जो डायरेक्टर जिसकी वैकेंसी हुई थी, ठीक है, उसकी जगह पे इसको लाया गया है, तो उसका अनएक्सपायर्ड टर्म, ठीक है, ऑफ डायरेक्टर इसका टेन्योर होता है। वापस से जो है री अपॉइंटमेंट कर देंगे, पर री अपॉइंटमेंट होगा एज अ रेगुलर डायरेक्टर और सेक्शन 160 का कंप्लायंस करना पड़ेगा। ये जो डायरेक्टर है ना तो रिटायरिंग डायरेक्टर है और ये कोई रोटेशनल डायरेक्टर भी नहीं है, क्योंकि इसका टेन्योर भी अलग है, दिया हुआ है, ठीक है। जनरल मीटिंग में जो डायरेक्टर अपॉइंट होते हैं उसकी जब वैकेंसी होती है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर उस वैकेंसी को फिल करते हैं, ठीक है। तो वो जो वैकेंसी होती है जनरल मीटिंग में जो डायरेक्टर अपॉइंट है उससे जो वैकेंसी क्रिएट हुई उसको बोलते हैं कैजुअल वैकेंसी, उसको बोलते हैं casual vacancy. Board of director vacancy को फिल करता है। अब अगर उस डायरेक्टर ने भी छोड़ दिया, वैकेंसी क्रिएट हो गई, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर थोड़ा ना फिल कर पाएगा, क्योंकि वो एक कैजुअल वैकेंसी का सीन ही नहीं है। कैजुअल वैकेंसी का सीन तो तब होता है जब जनरल मीटिंग में कोई सा डायरेक्टर अपॉइंट हो, उसकी वैकेंसी हो गई, बोर्ड ने उसको अपॉइंट करा है, बोर्ड ने एक नए डायरेक्टर को अपॉइंट किया है, अब उसकी भी वैकेंसी क्रिएट हो गई, मतलब उसने वो भी अगर छोड़ के चले गया तो ऐसे केस में वो कैजुअल वैकेंसी है ही नहीं, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फिल नहीं कर पाएगा, क्योंकि होती तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फिल करता। तो ऐसे केस में सॉल्यूशन ये है कि कैजुअल वैकेंसी डायरेक्टर तो अपॉइंट होने से रहा, एडिशनल डायरेक्टर आप अपॉइंट कर दो, ठीक है। अब कैजुअल वैकेंसी वैसे अराइज कब होगी, जब आपका अपॉइंटमेंट वैलिड होगा। तो जब वैलिड अपॉइंटमेंट है, ठीक है, जब आपका वैलिड अपॉइंटमेंट है पहले, तो ऐसे केस में उसकी अगर वो छोड़ के जा रहा हो तो कैजुअल वैकेंसी होती है, ठीक है। तो कैजुअल वैकेंसी के लिए पहले आपका अपॉइंटमेंट वैलिड होना ज़रूरी है। अब सी हमने क्या पढ़ा था कि कैजुअल वैकेंसी को सिर्फ बोर्ड मीटिंग में ही अपॉइंट करते हैं कैजुअल वैकेंसी वाले डायरेक्टर को, कोई एक्सप्रेस पावर गिवन नहीं है, ठीक है, आर्टिकल में। बोर्ड डायरेक्ट बोर्ड वाले जब अपॉइंट करते हैं कैजुअल वैकेंसी को डायरेक्टर को, साथ ही साथ इसका सब्सिक्वेंट अप्रूवल चाहिए जनरल मीटिंग में, ठीक है। आर्टिकल में किस तरीके से अपॉइंटमेंट होता है वो अपॉइंटमेंट का मैनर दे के रखा है, ठीक है। और कभी मैनर नहीं दे के रखा हो तो सिंपल सी बात है कि बोर्ड रिजोल्यूशन तो पास ही होगा, साथ ही साथ जनरल मीटिंग में ओ आर भी पास होगा, ठीक है। सब्सिक्वेंट अप्रूवल तो लगता ही है जनरल मीटिंग में। और इस तरह से कैसे कैजुअल वैकेंसी के डायरेक्टर अपॉइंट होते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ खास था इसको पढ़ने में, ठीक है। बात टेन्योर याद रखने की है और आर्टिकल से कोई एक्सप्रेस पावर की ज़रूरत नहीं है, टेन्योर याद रखने की और साथ ही साथ आरबीसी वाली बात है जो समझने की है। तो इसके बाद अगर हम देखें डिफरेंस तो वही है कि एडिशनल डायरेक्टर बोर्ड मीटिंग या आरबीसी, ठीक है, एडिशनल डायरेक्टर बोर्ड मीटिंग में अपॉइंट होते हैं या रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन से। कैजुअल वैकेंसी में आरबीसी नहीं लगता, सिर्फ बोर्ड मीटिंग में ही होते हैं। जो जनरल मीटिंग में फेल हो गए हैं to appoint as an director तो एडिशनल डायरेक्टर नहीं हो सकते, ठीक है। और साथ ही साथ कैजुअल वैकेंसी में हमने ये पढ़ा था कि सब्सिक्वेंट अप्रूवल लगता है जनरल मीटिंग में टिल नेक्स्ट एजीएम या last day on which AGM ought to have been held, वो वाला सीन है इधर। कैजुअल वैकेंसी में till unexpired term of previous director. Casual vacancy को एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हैं क्या, मुझे बताओ। कैजुअल वैकेंसी का टर्म तो बहुत ज़्यादा है, एडिशनल डायरेक्टर का टेन्योर तो कम है, ठीक है। तो कैजुअल वैकेंसी में एडिशनल डायरेक्टर को अपॉइंट नहीं कर सकते बिकॉज ऑफ टेन्योर। वो जो टेन्योर का डिफरेंस है इसलिए उसको कैजुअल वैकेंसी में हम कि कैजुअल वैकेंसी क्रिएट हुई तो हमने एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट कर लिया, तो ऐसा नहीं हो पाएगा because of difference in tenure. आती बात अल्टरनेट डायरेक्टर की, तो अल्टरनेट डायरेक्टर का कंसेप्ट भी अच्छा खासा बड़ा है, जहाँ में बोर्ड मीटिंग और रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन तीनों तरीके से जो दोनों तरीके से अपॉइंटमेंट होता है। आती बात अल्टरनेट डायरेक्टर की, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है मे, ठीक है, board of director may appoint alternate director, ठीक है। बोर्ड मीटिंग या आरबीसी से अपॉइंटमेंट होता है अल्टरनेट डायरेक्टर का। अब अपॉइंटमेंट कब होता है अल्टरनेट डायरेक्टर का? अपॉइंटमेंट अल्टरनेट डायरेक्टर का तब होता है, तो जो अपॉइंटमेंट की बात करें तो जब डायरेक्टर का original director absence from India, ठीक है, और इंडिया से एब्सेंस जो है तीन महीने या उससे ज़्यादा का है, मतलब कि जब वो आउटसाइड इंडिया गया था तो तीन महीने या उससे ज़्यादा के, के मूड से, या अपन बोल सकते हैं कि उस इंटेंशन से वो बाहर गया था, पर ले देकर जो है हो सकता है कि वो बाद में जो है जल्दी टाइम से इंडिया में आ गया हो, जल्दी इंडिया में आ गया हो। तो इधर जो हुआ है कि एब्सेंस जो है इंडिया से वो तीन महीने या उससे ज़्यादा के लिए है, वो उस इंटेंशन के लिए बाहर गया है, और सब्जेक्ट टू हो सकता है कि वो इंडिया में आ गया हो एक ही महीने में, वो मैटर नहीं करता, पर अगर वो इंडिया से बाहर जा रहा है, ठीक है, तो ऐसे केस में उसका टेन्योर क्या है, एडिशनल डायरेक्टर को अपॉइंट कर सकते हो। काहे के लिए अपॉइंट करो, आपका डायरेक्टर इंडिया के बाहर जा रहा है यार, तो अपॉइंटमेंट काहे के लिए करोगे, स्मूथ फंक्शनिंग के लिए। और वो एक जो कोरम की प्रॉब्लम है, उस कोरम की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए, स्मूथ फंक्शनिंग के लिए आपको अगर अपॉइंट करना तो अपॉइंट करो, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा। और जब भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की बात आती है तो कलेक्टिव बॉडी की बात आती है, ऐसा कोई नहीं है कि सिमिलर एक डायरेक्टर अपॉइंट कर दिया है, कलेक्टिव बॉडी की बात होती है, ठीक है। तो डायरेक्टर अपॉइंट नहीं करता, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करता है, ठीक है। तो उसको एडिशनल डायरेक्टर हमने, अल्टरनेट डायरेक्टर हमने अपॉइंट किया। इसका टेन्योर क्या होगा, till the original director came back in India, India में आया और उसका टेन्योर खत्म हो गया, ठीक है। अब समझो कि एडिशनल अल्टरनेट डायरेक्टर जो है, अल्टरनेट डायरेक्टर वो किसी, वो अपने जो नॉर्म ओरिजिनल डायरेक्टर है ना उसका रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, वो उसका ना तो प्रॉक्सी है और ना तो उसका एजेंट है। तो उसका एजेंट नहीं है, प्रॉक्सी नहीं है, रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, वो एक सेपरेट इसकी identity as an alternate director. वो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर में आएंगे, मतलब वही है कि वो रोटेशनल और रिटायरिंग डायरेक्टर नहीं है क्योंकि उसका टेन्योर ही अलग है, ठीक है। तो और वही है कि इसको अगर आप अपॉइंट कर रहे हो तो जनरल मीटिंग में ओ आर से इसको अप्रूव कर देना। तो ये जो बात है, या तो जो आर्टिकल में दे के रखा है वो आर्टिकल से, जो आर्टिकल में दे के रखा है डायरेक्टर का नाम, वो आर्टिकल में जो डायरेक्टर का नाम है उस तरीके से आप एडिशनल अल्टरनेट डायरेक्टर को अपॉइंट कर सकते हो। सॉरी, ये जो मैंने आर्टिकल का नाम है थोड़ा सा मैंने गलत बोल दिया, ये मैं बोलना चाह रहा हूँ कि या और वो आर्टिकल से ऑथोराइज्ड होना चाहिए, ठीक है, ये मतलब कि एक्सप्रेस पावर वाया आर्टिकल होना चाहिए, ठीक है। और टेनर की एंड की बात कर ली है, कुछ नोट करने की बात यह है कि अगर मीटिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हो रही है तो उसको वैकेंसी मत मानना, ठीक है, वो वैकेंसी नहीं है, ठीक है। अब समझो कि अगर original director cease to be director या सीज टू बी डायरेक्टर हो जाता है तो ऐसे केस में ओरिजिनल डायरेक्टर को तो रीअपॉइंट कर सकते हैं, ठीक है, पर उस पर 160 नहीं लगेगा। 160 तो तब लगता है जो दूसरे डायरेक्टर होते हैं, तो उनका तो ऑटोमेटिक रीअपॉइंटमेंट हो जाएगा, पर अल्टरनेट डायरेक्टर का मतलब उसका जो अल्टरनेट डायरेक्टर है उसका रीअपॉइंटमेंट नहीं होगा, ठीक है। तो समझो कि ओरिजिनल डायरेक्टर जो है वो इंडिया में आया ही नहीं और उसका टेन्योर ओवर हो गया, तो ऐसे केस में उसको ऑटोमेटिक रीअपॉइंट कर देंगे, पर अल्टरनेट डायरेक्टर को तो छोड़ना पड़ेगा ऑफिस, उसको रीअपॉइंट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। कुछ इनएलिजिबिलिटी है, हम हमको समझना पड़ेगा कि अल्टरनेट डायरेक्टर जो है, दो डायरेक्टर का एक अल्टरनेट डायरेक्टर नहीं हो सकता। अगर डी वन का अल्टरनेट डायरेक्टर है तो डी टू का अल्टरनेट डायरेक्टर नहीं हो पाएगा। साथ ही साथ ये तो हो गया अल्टरनेट डायरेक्टर के रिस्पेक्ट में कैपेसिटी कि मैं दो कि मैं दो डायरेक्टर का अल्टरनेट डायरेक्टर नहीं होता, हो सकता। साथ ही साथ एक और कैपेसिटी वो पर्सन के रिस्पेक्ट में है कि वो किसी कंपनी में अगर डायरेक्टर है तो फिर उस कंपनी में वो अल्टरनेट डायरेक्टर नहीं बन सकता।
और ओरिजिनल कुछ नोट करने की बात यह है कि अगर ओरिजिनल डायरेक्टर किसी कॉन्ट्रैक्ट में इंटरेस्टेड है, इसका मतलब ये नहीं है कि अल्टरनेट डायरेक्टर भी इंटरेस्टेड है, ऐसा नहीं माना जाएगा, ठीक है। अल्टरनेट डायरेक्टर भी अपना कंसेंट जो है डी I R to में देता है, साथ ही साथ कंपनी जो है रजिस्ट्रार को डी I R twelve में जो है सबमिट करती है तीस दिन के अंदर। तो ये सब चीज़ें हैं समझने की, ठीक है। ये डायरेक्टर के रिस्पेक्ट में कि दो कम, दो डायरेक्टर का अल्टरनेट डायरेक्टर नहीं बन सकता, और किसी कंपनी का डायरेक्टर है तो उसी कंपनी में वो अल्टरनेट डायरेक्टर नहीं बन सकता, ये पॉइंट है समझने का। और इस तरीके से हमने अल्टरनेट डायरेक्टर भी ओवर किया। साथ ही साथ अब जो है इसमें सी एक क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो आपने देखा ही होगा। ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है इसका ये एक्सट्रैक्ट है कि सपोज करो कि टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर है हमारे eleven, total number of director eleven है, तो उसमें कौन कौन है, दो नॉमिनी डायरेक्टर है, ठीक है। सेकेंड एजीएम में फर्स्ट सेकंड थर्ड, मतलब कि ये तीन डायरेक्टर के नाम है, तो first director, second director, third director, जैसे हो गए पाँच, फिर छः, हाँ ठीक है, फिर हुआ एक तो फिर वो जो है एक्सीलेंट, एक्सीलेंट भी अपॉइंट हुआ था सेकेंड एजीएम में, also appoint as MD for five years. फिर साथ ही साथ थर्ड एजीएम में फोर्थ और फिफ्थ अपॉइंट हुए, और उस एजीएम में सोल अपॉइंट हुआ, ठीक है, सोल को अपॉइंट किया पर वो मर गया, वो डाइड हो गया, बिकॉज हैंस ये कैजुअल वैकेंसी हो गई, ठीक है। और subsequent to third, third AGM के बाद एक एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट किया और एक वन मोर डायरेक्टर अपॉइंट किया। टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर अगर हम देखें तो नॉमिनी के दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। अब ये जो ग्यारह है, टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर में से दो नॉमिनी डायरेक्टर तो हटा दो, क्योंकि हमने पढ़ा था कि टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर में नॉमिनी डायरेक्टर जो स्पेशल एक्ट वाले हैं वो माइनस हो जाते हैं, तो नाइन हो गया। टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर में अब हम समझे कि नाइन का जो टू थर्ड होता है वो टू थर्ड क्या होता है, टू थर्ड होता है रोटेशनल, तो नाइन का टू थर्ड निकालो, ठीक है। तो छः डायरेक्टर है, छः डायरेक्टर रोटेशनल होने चाहिए, तो छः डायरेक्टर रोटेशनल कौन होंगे, ठीक है, एटलीस्ट छः डायरेक्टर। तो समझो वन टू थ्री ये है रोटेशनल डायरेक्टर, ठीक है। अब फोर और फाइव है हमारा, वो भी रोटेशनल डायरेक्टर है, और ये जो एक्सीलेंट है ये हमारा रोटेशनल डायरेक्टर हो गया, ठीक है। साथ ही साथ एडिशनल डायरेक्टर तो हमारा नॉन रोटेशनल है, ठीक है। और वन मोर डायरेक्टर को इसलिए हमने कुछ बोला नहीं क्योंकि वन मोर डायरेक्टर के पहले ही ये सारे डायरेक्टर हमको मिल गए हैं ना, रोटेशनल डायरेक्टर, ठीक है। तो एटलीस्ट छः होने चाहिए, ये छः डायरेक्टर हमने पकड़ लिए। सोल को अपॉइंट किया था पर वो मर गया, हैंस कैजुअल अपॉइंटमेंट है, तो जो उसको अपॉइंट किया था पर उसकी डेथ हो गई, हैंस कैजुअल वैकेंसी है। तो ये जो सोल है इसको सोल को एज्यूम करा है to be non rotational director. तो इस, इस तरीके से छः तो रोटेशनल डायरेक्टर और तीन नॉन रोटेशनल डायरेक्टर हो गए। तीन कौन कौन से नॉन रोटेशनल डायरेक्टर हो गए, additional director, one more director और सोल, ठीक है, वो नॉन रोटेशनल डायरेक्टर है। अब इन छः में से One third, nearest one third at least, थी ना, नियरेस्ट वन थर्ड जो है मतलब एटलीस्ट दो, ठीक है, छः का वन थर्ड होता है टू, वो हो गया हमारे रिटायरिंग डायरेक्टर। और रिटायरिंग डायरेक्टर रिटायर कैसे होंगे? एक तो जो लॉन्गेस्ट इन दी ऑफिस है, या तो म्यूचुअल कंसेंट से अगर दोनों सेम तारीख को ही अपॉइंट हुए थे, या तो ड्रॉ ऑफ लॉट से, तो एल एम एल तरीके से जो है इनका रिटायरमेंट होगा। अब ये जो दो डायरेक्टर रिटायरिंग डायरेक्टर है वो तो रोटेशनल से ही निकलेंगे, तो एक सिंपल सिंपल सा बात है, एडिशनल डायरेक्टर कोई रिटायरिंग डायरेक्टर नहीं है। रेगुलर डायरेक्टर अपने रिटायरिंग डायरेक्टर होते हैं, ठीक है, रेगुलर डायरेक्टर अपने रिटायरिंग डायरेक्टर होते हैं। रेगुलर डायरेक्टर मतलब वही जो डायरेक्टर अपॉइंट होते हैं एजीएम में, तो अपने रिटायरिंग डायरेक्टर होते हैं। और इसमें रिटायरिंग डायरेक्टर तो एटलीस्ट टू बोल के रखा है, मतलब कि अगर आर्टिकल चाहे तो सारे डायरेक्टर भी रिटायर हो सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है हम लोग पर्टिकुलर क्वेश्चन है, अभी हम वो क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर के सेशन में करेंगे ही करेंगे, बट ये हमारे जो है वो एक पर्टिकुलर क्वेश्चन का एक्सट्रैक्ट था जिसको अच्छे तरीके से ड्राफ्टेड करके रखा था, वो हमने समझ लिया। अब आती बात लास्ट नॉमिनी डायरेक्टर की, तो नॉमिनी डायरेक्टर का मतलब क्या है? तो क्या होता है, बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है, जो थर्ड पार्टी है, वो मैं उनकी इच्छा पे तो वो अपॉइंट कर सकती है नॉमिनी डायरेक्टर बोरोवर कंपनी में, जो कंपनी जिसने बोरो करके रखा है बैंक से, ठीक है। तो इनका ऑब्जेक्टिव क्या है? इनका ऑब्जेक्टिव ये है कि जो पैसा उन्होंने ऐसा लोन दिया है, फ्रॉड व्रॉड तो नहीं हो रहा है कंपनी में, वो कंप्लायंस कर रहे हैं कि नहीं, लोन के एग्रीमेंट का, टर्म्स एंड कंडीशन का, लॉज रेगुलेशन का कंप्लायंस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो इनकी एक्टिविटी भी यही होती है। तो साथ ही साथ उस पैसों का फ्रॉड हो रहा है कि हो रहा है क्या, तो fraud, safe guarding of fraud, साथ ही साथ वो लॉज का कंप्लायंस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है हमने ये समझा। और बाकी जो उनकी जिम्मेदारी होती है वो होती है कि कंप्लायंस ऑफ लोन कंडीशन, कि उनको जो है चेक करना है कि लोन कंडीशंस का कंप्लायंस उन्होंने करा है कि नहीं करा है। Work serve interest as per sound public policy, तो वर्किंग जो है डे टू डे वर्किंग है, तो एक तो कंप्लायंस देख लिया, डे टू डे वर्किंग जो है as per sound public policy है कि नहीं है, और उन्हें साथ ही साथ विजिलेंट भी होना चाहिए, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि ये जो बैंक ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वो बोरोवर कंपनी में अपॉइंट करते हैं काहे के लिए कि जो अमाउंट है उसके रिस्पेक्ट में फ्रॉड की सेफ गार्डिंग करने के लिए, साथ ही साथ ये देखने के लिए कि प्रॉपर कंप्लायंस हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और इनकी जिम्मेदारी क्या होती है, कंप्लायंस चेक करना, डे टू डे वर्किंग और विजिलेंट होना चाहिए इनको। अपॉइंटमेंट है तो आर्टिकल तो ओवरराइट करता ही करता है। रही बात आर्टिकल की, तो आर्टिकल तो ओवरराइट करता ही है वन सिक्सटी वन थ्री को, पर इन केस अगर डायरेक्टर को, ठीक है, डायरेक्टर बोर्ड अपॉइंट कर सकता है, ठीक है। आर्टिकल जो बोले या तो ऐसे ही चलेगा या तो बोर्ड अपॉइंट करेगा किन डायरेक्टर को, जो डायरेक्टर नॉमिनेट बाय इंस्टीट्यूशन, तो डायरेक्टर जो नॉमिनेट हुए हैं एज पर दी लॉ उसको अपॉइंट कर सकते हैं। तो नॉमिनेट कौन करता है? इंस्टीट्यूशन। तो बैंक और इंस्टीट्यूशन ने ही नॉमिनेट करके रखे डायरेक्टर, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर उसके हिसाब से जो है अपॉइंट कर देगा। तो जो इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन ने नॉमिनी नॉमिनेशन दे के रखे उसमें से किसी एक को सिलेक्ट कर ले, ठीक है, या तो दोनों साथ में मिलकर director as per the agreement with institution, तो इंस्टीट्यूशन के साथ एग्रीमेंट करके इंस्टीट्यूशन के साथ एग्री होके, ठीक है, वैसे उसको अपॉइंट कर सकते हैं। तो इंस्टीट्यूशन ने या तो डायरेक्टर की लिस्ट जमा दी, उस किसी एक को अपॉइंट करो पहला। दूसरा ये है कि डायरेक्टर की लिस्ट पकड़ा दी, किसी एक को अपॉइंट कर दिया। दूसरा ये है कि एग्रीमेंट करके बातचीत करके हमने किसी एक डायरेक्टर को अपॉइंट कर लिया। या तो तीसरी चीज़ है सेंट्रल गवर्नमेंट या state government by virtue of share holding, तो central government state government by virtue of share holding जो उसका गवर्नमेंट कंपनी में है वो अपॉइंट कर सकते हैं डायरेक्टर इन गवर्नमेंट कंपनी, ठीक है। तो by virtue of share holding in a government company वो डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने नॉमिनी डायरेक्टर के रिस्पेक्ट में बात करी, ठीक है। हमने एक क्वेश्चन भी करा, साथ ही साथ हमने अल्टरनेट डायरेक्टर के रिस्पेक्ट में बात करी जिसका टेन्योर भी हमने पढ़ लिया कि जब ओरिजिनल डायरेक्टर इंडिया में आता है उसका टेन्योर ख़त्म हो जाता है। और साथ ही साथ हमने एडिशनल डायरेक्टर कैजुअल वैकेंसी की बात करी। फिर आती बात कैजुअल वैकेंसी की, तो कैजुअल वैकेंसी डायरेक्टर अपॉइंटमेंट करने की बात कर ली हमने। एडिशनल डायरेक्टर भी हमने पढ़ा कि एडिशनल डायरेक्टर को भी हम अपॉइंट कर सकते हैं। स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर के रिस्पेक्ट में हमने कंसेप्ट पढ़ा, साथ ही साथ हमने जो है किस तरीके से इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का सिलेक्शन करते हैं हमने वो सब देखा। एंड सी, अब ये प्रोविज़न पढ़ने के बाद जो है अब हम इसके क्वेश्चंस जो है अगले वीडियो में करेंगे। इस पर्टिकुलर जो है पर्टिकुलर जो हमने पर्टिकुलर टॉपिक्स पढ़े हैं इस टॉपिक्स में हम जो क्वेश्चन है वो अगले वीडियो में करेंगे। Till then bye and take care, and हम, हम जो है अगले क्वेश्चंस हम next video में करेंगे। Thank you.